Hey guys, welcome to my YouTube channel, कैसे हो आप सब, उमीद करती हूँ, आप सभी लोग बहुत अच्छे और बहुत खुश होंगे So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ मेरा skincare haul जो की है Amazon से तो यहाँ पर आप कुछ products देख सकते हैं, तो यह सारे products मैंने Amazon से purchase किये हैं और इस वीडियो को मुझे shoot करना था 2020 में, लेकिन बिल्कुल नहीं हो पाया और इस वीडियो को मैं shoot कर रही हूँ 2021 में So guys, इस basket में जो भी products है, वो सारे नए है नए means मेरे लिए नए है, मैंने अभी तक इन products को कभी भी use भी नहीं किया है तो मैं पहली बार इन सारे products को use करूँगी और इस इन सारे products को use करकर मैं one by one इसका review भी अपने channel पर share करूँगी तो अगर आप मेरे वीडियो को शुरू से देखते हों तो आप सभी को पता होगा कि मैं हमेशा ही नए products लाती हूँ और try करती हूँ और उसके review भी आपके साथ share करती हूँ I don't know मुझे बहुत शॉक है नए नए products को try करना और नए नए products try करते करते कभी-कभी मेरे skin पर बहुत ज़्यादा suit करता है और कभी-कभी acne pimples भी आजाते हैं क्योंकि वो बिल्कुल suit नहीं करता है तो इसी तरह से चलता रहता है फिर भी मैं नए products try करती रहती हूँ I don't know मुझे अलगी शॉक है इसका तो again मैंने नए products मंगाए हैं और इन सभी को try करूँगी और one by one मेरे चैनल पर इसके वीडियो शेयर करूँगी तो लेकिन आज के वीडियो में जस्त देखते हैं कि मैंने कौन से-कौन से products मंगाए है तो इचली जली से वीडियो को शुरू करते है तो guys सबसे पैना product है यह है lotus की night cream तो यह है Nutri Night Skin Renewal Night Cream तो मैंने इस product को लिया है यह है lotus की अगर आप मेरे वीडियो को देखते हैं तो आप सभी को पता होगा कि मैंने लॉरियल का भी night cream purchase किया था और उसका भी मैंने आपके साथ review share किया था वो product मेरे पास है अभी तर पड़ा है लेकिन थोड़ा सा बचा है तो मुझे लगा कि एक और night cream में नया try करती हूँ तो again मैंने यह try किया है यह है lotus का nutrient night इस product को मैंने यूज करना शुरू कर दिया है और बहुत ही जल्दी आपके साथ इसका review भी share करूँगी तो सबसे पहला product यह है lotus का nutrient night cream तो guys second product है यह urban botanics का rose water तो इससे मैंने मंगाया है तो मैं डाबर का rose water है वो भी यूज करती हूँ लेकिन इससे पहले मैंने कामा Ayurveda का rose water मंगाया था छोटा सा जो कि पता नहीं I don't know कहीं पे खो गया मुझे मिला ही नहीं वो rose water तो इस बार मुझे यह थोड़ा सा interesting लगा तो मैंने इसको मंगाया है यह है chemical free और यह 100% pure है यह chemical free है preservative free है मुझे कुछ interesting लगा तो इस बार मैंने यह bottle मंगाया और इसकी quantity by the way बहुत अच्छी है बहुत अच्छी bottle है और यह spray में आता है इस तरह से तो यह है second bottle यह है second product को मैंने मंगाया तो इस product को मंगाया है यह भी product मुझे कुछ interesting लगा इसके ingredients वगरा तो मुझे लगा इसको भी मुझे try करना चाहिए और मैं इसको apply कर रही हूँ तो इसका भी बहुत जली में आपके साथ review share करूंगी तो यह है मेरा ओकी गाईस तो यहाँ पर थोड़ी से voice problem आ गई थी तो मैं voice over कर रही हूँ तो यहाँ पर मैं बता रही थी यह cream की अंदर से इस तरह से tub form में आती है और यह actually cream skin brightening और skin hydration के लिए एक serum और vitamin C cream भी मंगाई है जो की है biotic की तो सबसे पहले है यह vitamin C biotic की cream का correcting and brightening moisture treatment जो की है all skin type तो यह भी मैंने नया product यह है मेरा fifth product जो की है again biotic से तो यह vitamin C dark spot solution तो इस serum को मैंने मंगाया है biotic serums मैंने पहले भी use किया हुए है जो की छोटी सी bottle में आते है तो इस बार मैंने यह कुछ pump type में है तो इसको मंगाया है यह dark spots को कम करता है तो मुझे interesting लगा और ही again all skin type है तो इसको मैंने पर्चेस किया है तो इसका भी review में आपके साथ शेयर करूंगी next मैंने एक essential oil मंगाया है जो की है lavender का तो यह है ray का lavender oil essential oil मैंने अभी तक यूज नहीं किया तो मैं आपको नहीं बता सकती कि यह कैसा है इसको कैसे तरह से मैंने यूज किया है so guys यह था मेरा skincare haul जो भी सारे मेरे products Amazon से मंगाया है आपके इसको one by one में ट्राइ करूंगी और आपके साथ बहुत ही जली review भी शेयर करूंगी ताकि आपके लिए वीडियो helpful रहे है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो आपको यह वीडियो देखने में मजा आया हो दो प् Less में चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राब करकर बल आइकन को जरूर प्रयद करना और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना ताकि ऐसे ही मैं आपके साथ अच्छे वीडियो शेयर करते रहूं तो मैं विरूत यु मनें नेक्स वीडियो में तिल देंग टेक here, bye!